Welcome students, तो कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो इस वीडियो में देखते हैं exercise 7.10 question number two. Question number first और इस एक्सरसाइज का introduction यानी कि प्रॉपर्टीज ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल हम कर चुके हैं। पिछली वीडियो आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं questionnumber2। जैसे हमने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में एक प्रॉपर्टी यूज़ की, वही इस क्वेश्चन में होगी। वो प्रॉपर्टी क्या थी? Zero lower limit a upper limit f of x d x equals to में क्या हो जाएगा? जीरो ए एफ ऑफ इस एक्स के पर हम क्या रिप्लेस कर देंगे? ए माइनस एक्स रिप्लेस कर सकते हैं। अब यहाँ पर जीरो है लोअर लिमिट और पाई बाई टू है अपर लिमिट, यानी कि ए क्या है? Pi by two. तो इस एक्स की जगह पर मैं क्या रिप्लेस कर दूंगा? पाई बाई टू माइनस में एक्स। ठीक है, सबसे पहले करते हैं इसको लेट आई के equal zero pi by two root के अंदर है साइन एक्स अपॉन में है रूट के अंदर साइन एक्स प्लस में रूट के अंदर cos x d x, equation number first. ठीक है, अब चलते हैं आगे। I equals to में zero pi by two root के अंदर साइन एक्स के ऊपर क्या आ जाएगा? पाई बाई टू माइनस में एक्स, तो sine pi by two minus में एक्स, ऐसे ही नीचे रूट के अंदर sine pi by two minus में एक्स प्लस में रूट कोस एक्स की जगह पर पाई बाई टू माइनस में एक्स डी एक्स। अब देखो आपको पता है साइन नाइन्टी माइनस थीटा, यहाँ पर एक्स है, क्या होता है? कोस थीटा, यहाँ पर एक्स है तो क्या हो जाएगा? कोस एक्स हो जाएगा। तो I equals to में जीरो पाई बाई टू, यहाँ पर क्या आ जाएगा? रूट के अंदर कोस एक्स और नीचे भी आपके पास रूट के अंदर कोस एक्स और यहाँ पर आ जाएगा रूट के अंदर साइन एक्स। अब ये सारी बातें तो आप सीख चुके हो ना, तो इसको मान लेंगे इक्वेशन नंबर सेकंड। अब हम क्या करेंगे, जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में किया था adding equation number first and second, तो यहाँ पर ये लाइन लिखेंगे। अब देखो फर्स्ट इक्वेशन आपके पास ये है और सेकंड इक्वेशन ये है। अब दोनों के लेफ्ट हैंड साइड में आई है तो आई प्लस आई हो जाएगा टू आई, और राइट हैंड साइड में क्या है? जीरो पाई बाई टू। यहाँ पर देखो फर्स्ट इक्वेशन लिखते हैं पहले, रूट के अंदर साइन एक्स अपॉन में रूट के अंदर साइन एक्स प्लस में रूट के अंदर कोस एक्स और डी एक्स प्लस में second equation zero pi by two root के अंदर है कोस एक्स अपॉन में रूट के अंदर है कोस एक्स प्लस में है साइन एक्स रूट के अंदर। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो अब मैं क्या करूँगा, जीरो और पाई बाई टू दोनों की लिमिट क्या है? सेम है, तो दोनों को एक साथ लिख देंगे zero pi by two root के अंदर साइन एक्स अपॉन में रूट के अंदर साइन एक्स प्लस में कोस एक्स प्लस में इसी को भी इसके अंदर लिख देंगे रूट के अंदर कोस एक्स और अपॉन में है रूट के अंदर कोस एक्स प्लस का साइन एक्स।
कोई दिक्कत नहीं। अब हम क्या करेंगे, अगला स्टेप होगा यहाँ से एलसीएम लेना। तो एलसीएम लेते हैं टू आई इक्वल्स टू में zero pi by two, LCM क्या आ जाएगा, रूट के अंदर साइन एक्स प्लस में रूट के अंदर कोस एक्स। अब यहाँ पर तो ये है ही, तो ऊपर वाला बचेगा ओनली रूट के अंदर साइन एक्स, यहाँ पर भी यही चीज़ है तो ऊपर वाला बच जाएगा रूट के अंदर कोस एक्स, तो ये आ जाएगा मेरे पास। अब देखो रूट के अंदर साइन एक्स प्लस में रूट के अंदर कोस एक्स और नीचे भी यही रूट के अंदर साइन एक्स प्लस में रूट के अंदर कोस एक्स, तो कैंसिल क्या आ जाएगा, वन डी एक्स आ जाएगा। और वन का Integration आपको पता है क्या होता है, एक्स होता है, तो एक्स Integration और लिमिट लगा दो, अपर लिमिट है pi by two, lower limit है जीरो। तो यहाँ से आपके पास क्या आ जाएगा, एक्स के ऊपर एक बार रखेंगे अपर लिमिट, फिर एक्स के ऊपर रखेंगे माइनस का साइन लगा के बीच में लोअर लिमिट। तो यहाँ पर pi by two minus zero आ गया, यानी कि टू आई इक्वल्स टू में आपके पास आ गया पाई बाई टू। लेकिन हमें तो क्या चाहिए, आई चाहिए, तो आई आ जाएगा यहाँ से पाई बाई फोर, ये टू इस साइड आके मल्टीप्लाई, ये आंसर हो जाएगा। था ना बिल्कुल इजी क्वेश्चन। तो एक बार पिछली जो वीडियो मैंने आपको करवाई है उसमें बताया है डेफिनेट इंटीग्रल की प्रॉपर्टीज़, तो एक बार उसको अच्छे से देख लें, फिर इन क्वेश्चंस को करें, कोई डिफिकल्टी आपको नहीं आएगी। तो आई आपको अच्छे समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। Okay, thanks for watching.